नमो नारायन संक्षिप्थ वालमे की रामायन भाग 43 लनका पर आक्रमन के लिए रन्नीती अब राम लनका के विरुद्ध युद्ध करने के लिए कूच करने की योजना बनाने लगे समुद्र पार करने के लिए राम चिंतित थे लेकिन सुग्रीव ने उन्हें भरोसा दिया हनुमान जी ने लनका के फाटक दुर्ग किला सेना विभाग आदी की जानकारी दी जिससे लनका विजय की योजना बनाया जा सके लनका के विरुध्ध राम की वानर सेना का प्रयांग सम्पूर्ण योजना बनाकर राम ने समस्थ सेना को कूच करने का आदेश दे दिया सेना को कड़ा आदेश था कि रास्ते में पढ़ने वाले नगर या वनों को वानर सेना किसी तरह की हानी नहीं पहुचाए समस्ट सेना टुपलियों में बांटी गई उनके सेना पतियों को सुरक्षा और अनुशासन का पूर्ण पालन करना था सेना के पिछले हिस्से के सुरक्षा का भी ख्याल रखा गया था मार्ग में इस बात का भी ध्यान रखा गया था कि कहीं रास्ते में राक्षस सेना छुपी न हो जो आगे बढ़ती सेना पर पीछे से आक्रमन कर दे समस्त वानर सेना रावन के विरुद्धा रोश से भरी और युद्धा के लिए उतसाहित थी डोपहर में जब विजय नामक शुब मुहूर्थ था सेना ने लंका के विरुद्धा कूच किया इस विशाल सेना में वानर के अलावा लंगूर और रीच के भी दस्तेच सेन्य टुकडियां थे समुद्र तट पर सेना का पड़ाव समुद्र के किनारे पहुँच कर सेना ने पड़ाव डाला सेन्य शिविर की सुरक्षा और अन्य व्यवस्था करने के बाद अब विचार शुरू हुआ की समुद्र को कैसे पार किया जाए रावन द्वारा युद्ध की तयारी इधर रावन के गुप्त चरों ने राम के सेना सहित समुद्र तट तक पहुँच जाने की सुचना दी यद्यपी उसे विश्वास था कि ये नर्ग राम लक्षमन और वानर इतने विशाल समुद्र को पार नहीं कर सकते फिर भी युधनीती को ध्यान में रखते हुए उसने अपने मंत्रियों के साथ बैठक किया इस बैठक में अधिकांश मंत्रियों ने रावन और मेगनाद के बल और पराक्रम का वर्नन करते हुए राम पर जीत का पक का भरोसा दिलाया प्रहस्त, दुरमोक, वज्रदंष्ट्र, निकुकम आदी ने शत्रू सेना को मारने के लिए अपना उत्साह दिखाया विभीशन द्वारा सीता को लोटने की सलाह लेकिन रावन का छोटा भाई विभीशन इस विचार से सहमत नहीं था उसने राम को अजेया बताते हुए उन्हें सीता लोटा देने का अनुरोध किया लेकिन रावन उसकी बात को अनसुना कर उठकर महल में चला गया अगले दिन विभीशन फिर रावन के महल में जाकर उससे मिला उसने लनका में होने वाले अप्षकुनों को बता कर उसे फिर सीता लोटा देने के लिए प्रार्थना किया लेकिन रावन ने अपने बल का बखान कर राम को जीत लेने का दावा किया और विभीशन को वहां से निकाल दिया रावन द्वारा नगर के सुरक्षा व्यवस्था की समीक्षा और सीता के प्रती अपनी आसकती स्विकारना उस दिन रावन ने सभाभवन ने फिर इस विशे पर विचार किया चून की शत्रू नजदी का गया था इसलिए नगर की रक्षा के लिए जो प्रबंध थे उसकी फिर से समीक्षा की गई और आवश्यक निर्देश दिये गए इस सभा में रावन ने वह कारण बताया जिससे उसने सीता का हरन किया था उसने ये भी बताया कि उसने किन युक्तियों द्वारा सीता का अफरन किया ये सब बताने के बाद उसने ये स्वीकार किया कि सीता में उसकी आ सकती थी समस्थ स्थिती बताने के बाद उसने सभासदों से उनकी राय मांगी कुम्बकर्न द्वारा रावन का विरोध इस सभा में कुम्बकर्न भी था, वो अच्छे महीने और कभी कभी जादा समय तक भी सोता रहता था, फिर उठता था, खापी कर कुछ बातचीत करके फिर सो जाता था, इस दिन वो उठा हुआ था, इसके बाद लड़ाई के समय हारने लगने पर ही रावन ने उसे उठाया थ जब राम के हाथों वह मारा गया, रावन का सीता के प्रती आसकती और चुरा कर उसे ले आने के विशे में जब कुम्बकर्न ने सुना तब उसे क्रोधा आ गया, उसने इसे अन्याय पूर्ण बता कर रावन को फटकारा, लेकिन फिर भी जरूरत होने पर लनका के लिए शत पार्षु नामक सभासद ने रावन से कहा कि अगर वह सीता को इतना ही चाहता है तो उसे बलपुर्वक अपना लेना चाहिए, युद्ध में तो वे लोग राम और उसकी सेना का सामना कर ही लेंगे, रावन द्वारा सभा में अपने शाप की बात स्वीकार करना, इस पर र द्धोकर ब्रहमा जी ने उसे शाप दे दिया था कि अगर वह किसी स्त्री से उसकी इच्छा के बिना संभोग करेगा, तो उसके मस्तक के सो टुकरे हो जाएंगे, इसी शाप के कारण वह सीता पर बल प्रयोग नहीं कर सकता था, विभीशन द्वारा रावन का परित्याग क इस सभा में फिर विभीशन ने रावन से सीता को लोटा देने का सलाह दिया, लेकिन रावन का पुत्र मेघनाद उन्हें दरपोक कहकर उनका मजाक उडाने लगा, रावन ने भी कठोर और अपमानजनक शब्द कहा, साथ ही यह भी कहा कि भाई होने के कारण उन्हें जीवि इस प्रकार जब रावन ने विभीशन को अपमानत किया तब विभीशन अपने चार रक्षकों के साथ उठ खड़े हुए और रावन को अंतिम चेतावनी देते हुए लनका के लिए शुबकामना दिया, अपनी पत्नी और बच्चों को लनका में ही छोड़ कर वे आकाशमा सर्ग से राम के पास चल पड़े, विभीशन को शरन का प्राश्न, इस समय राम समुद्र के तट पर पढ़ाव डाले हुए समुद्र पार करने की प्रतीक्षा कर रहे थे, इसी समय विभीशन को चार राख्षसों के साथ आते देखा, विभीशन ने अपना सत्य परिचय द देने के पक्ष में नहीं थे, लेकिन हनुमान उन्हें शरन देने के पक्ष में थे, शरन आगत की रक्षा करने की प्रतिग्या राम की भी थी, इसलिए विचार विमर्ष के बाद विभीशन को शरन देने का निर्नय राम ने लिया, विभीशन को अपनाने के बाद राम ने उ झाल झाल